नंबर्स का कलेक्शन इस प्रकार से हो कि उससे नेक्स्ट स्टेप हम डिफाइन कर सकते हो तो उसे सीक्वेंस कहा जाता है, अनुक्रम कहा जाता है। तो नॉर्मल सी डेफिनेशन हमारी तो यही है जो स्टार्टिंग से हम करते आ रहे हैं सीक्वेंस की। ये एक सीक्वेंस है 1357, क्योंकि नेक्स्ट स्टेप निकाल सकते हैं हम। ये एक सीक्वेंस है 1 4 9 16 25, नेक्स्ट स्टेप निकाल सकते हैं। ये एक सीक्वेंस है one upon two, one upon three, one upon four. ये एक सीक्वेंस है 2 4 8 16, यानी कुछ नंबर्स इस प्रकार से कलेक्ट कर लिए जाएं। ये भी एक सीक्वेंस है 1 1 2 3 5 8 13 21। तो सीक्वेंस नॉर्मल अगर डेफिनेशन की जाए तो उसमें ये हमारे पास सीक्वेंस होंगी। अगर हम नेक्स्ट स्टेप को कैलकुलेट कर सकते हैं, एनथ टर्म को निकाल सकते हैं किसी भी कलेक्शन ऑफ नंबर्स में, तो उसे हम सीक्वेंस कहेंगे। और सीरीज, सीरीज और कोई पार्ट नहीं है, सिर्फ इनका लिखने का जो रिप्रेजेंटेशन है उसको चेंज कर रहे हैं। रिप्रेजेंटेशन कैसे चेंज कर रहे हैं? 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus dash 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 is a series. Sequence में जो नंबर्स आए थे उनको एडिशन की फॉर्म में, उनका सम की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना ही सीरीज कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल 1 plus 4 plus 9 plus 16 plus 25 एक सीरीज है। 1 upon 2 plus 1 upon 3 plus 1 upon 4 plus dash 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 is a series. तो सीक्वेंस और सीरीज में इतना ही डिफरेंस है, सीक्वेंस के एलिमेंट्स को अगर सम की फॉर्म में शो कर देते हैं तो उसे सीरीज कहते हैं। और सीक्वेंस का मतलब होगा हमारे पास कि अगर <coughs> कुछ कलेक्शन इस प्रकार से हो कि हम नेक्स्ट स्टेप को या <coughs> एनथ टर्म को डिफाइन कर सकते हो, एनवा पद क्या होगा वो ज्ञात कर सकते हो, तो उसे हम सीक्वेंस कहते हैं। लेकिन यहाँ पे डेफिनेशन थोड़ी सी अलग दी हुई है। इसने सिर्फ डेफिनेशन में इतना चेंज किया है, जैसे ये सीक्वेंस है, इस सीक्वेंस में पहले टर्म को हम x1 से लिखेंगे। पहले term x1 is equal to क्या है, x2 is equal to क्या है, x3 is equal to, x4 is equal to, दूसरी सीक्वेंस जो थी उसमें x one equals to x two is equal to x three is equal to x four is equal to, यही है ना। अगला अगर, अ, सीक्वे-, सीरीज सीक्वेंस की बात करें तो one by two, X two है जो one by three, X three है जो one by four, X four है जो वन बाई फाइव। इन सब में ये न्यूमेरिकल वैल्यूज तो चेंज होती जा रही हैं, रूल भी चेंज होता जा रहा है, लेकिन जो लिखने का स्टेप है क्या वो चेंज हो रहा है? हम स्टार्टिंग कहां से कर रहे हैं? X one, x one, x one, यानी ये वन जो है वो नेचुरल नंबर होता है, प्राकृत संख्या होती है। हम यहां पे प्राकृत संख्या से शुरू कर रहे हैं और इन पदों के नाम जो है वो एक्स से व्यक्त करते हैं। एक्स एक का मतलब प्रथम पद, एक्स दो द्वितीय पद, एक्स तीन तृतीय पद, एक्स चार चौथा पद। तो उसने जो डेफिनेशन दी है वो कुछ इस प्रकार से दी है कि एक फंक्शन एक्स जो नेचुरल नंबर टू हमारे पास कोई भी एक रियल नंबर या एक्स में डिफाइंड है, नेचुरल नंबर टू एक्स में किस प्रकार से डिफाइंड है, ये एक्स को ले लीजिए, चाहे एस सेट सपोज कर लीजिए इसमें कि ये सेट डिफाइंड है। ये इस प्रकार से डिफाइंड है कि एक्स ऑफ एन की वैल्यू एक्स एन को शो करती है, यानी कोई भी नेचुरल नंबर लेके चलें तो वो एक्स एन को रिप्रेजेंट करती है। एन की वैल्यू वन होगी तो एक्स वन आएगा, टू होगी तो एक्स टू आएगा। ये स्टेप्स बन रहे हैं ना सारे के सारे, इसे सीक्वेंस कहते हैं। उसने ये डेफिनेशन दी है नॉर्मल से कि यहाँ पे न्यूमेरिकल वैल्यू तो कुछ भी चेंज हो सकती है लेकिन स्टेप्स चेंज नहीं होंगे। उन स्टेप्स के अकॉर्डिंग उसने डिफाइन कर दिया कि नेचुरल नंबर से एक फंक्शन अगर x में कुछ इस प्रकार से डिफाइंड हो कि x ऑफ एन जो है वो xn को रिप्रेजेंट करता है, where xn is the nth term of sequence, तो इस पार्ट को, इस, अ, फंक्शन को हम सीक्वेंस कहेंगे। आई बात समझ में? और इस सीक्वेंस को रिप्रेजेंट करने का जो हमारा मेथड रहेगा वो एक तो ये है, ये दो ग्रेटर देन और स्मॉलर देन के बीच में अगर एक्सएन लिख देते हैं तो इसका मतलब है सीक्वेंस है ये, ठीक है। दूसरा मेथड जो रहेगा इसमें इसको रिप्रेजेंट करने का वो हमारे पास ये भी है, अ, इसमें सीक्वेंस के अंदर हमारे पास ये रिप्रेजेंट कर देते हैं x n n equals to one to infinite.
ये भी सीक्वेंस, बट मोस्टली हम इस फॉर्म का रिप्रेजेंटेशन करेंगे, इस फॉर्म में हम लिखेंगे सीक्वेंस को। हम इसको ये लिखा करेंगे अनुक्रम एक्सएन बोला करेंगे क्या, या तो सीक्वेंस एक्सएन बोलेंगे या अनुक्रम एक्सएन बोलेंगे इसको। अनुक्रम एक्सएन लिखने का तरीका ये रहेगा हमारा। जब भी बार बार जब मैं बोलूं अनुक्रम एक्सएन तो इसका मतलब ये दो साइन के बीच में एक्सएन लिखा हुआ है। आई बात समझ में? कोई डाउट इसमें? डेफिनेशंस लिख लीजिए। अनुक्रम के प्रकार, पहला हम करेंगे अचर अनुक्रम, कांस्टेंट सीक्वेंस। कांस्टेंट सीक्वेंस के बारे में बात कर रहे हैं। कांस्टेंट सीक्वेंस का मतलब है अगर कोई भी सीक्वेंस इस प्रकार से हो कि जिसके एन टर्म कांस्टेंट हो या सारी की सारी टर्म कांस्टेंट हो, उसमें कोई चेंज ही नहीं हो रहा हो, जैसे वन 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 आ जाए सारे के सारे टर्म्स, टू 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 आ जाए, तो उसे हम अचर अनुक्रम या कांस्टेंट सीक्वेंस कहते हैं। इसको इस फॉर्म में भी लिखा जा सकता है C comma C comma dash dash dash. एक सिंगल स्टेप सी आएगा प्रत्येक स्टेप में। प्रथम पद भी सी होगा, द्वितीय पद भी सी होगा, तृतीय पद भी सी होगा, जो भी मर्जी पद लिख लें वो सी आ जाए, अचर पद आ जाए, तो उसे हम अचर अनुक्रम या कांस्टेंट सीक्वेंस कहते हैं। दूसरा आएगा हमारे पास तत्समक अनुक्रम। तत्समक अनुक्रम में अगर एक्स एन जो है वो एन के बराबर हो जाए, एनवां पद एन के बराबर हो जाए, अर्थात एक्स वन का मान एक आ जाए, एक्स टू का मान दो आ जाए, एक्स थ्री का मान तीन आ जाए, एक दो तीन, ये सीक्वेंस जो होगी इसे हम तत्समक अनुक्रम या आइडेंटिटी सीक्वेंस कहेंगे।
अरे वाह तुमने यही की कर सी।
टाइप्स ऑफ सीक्वेंस है, यानी uh, हमारे पास पर्टिकुलर सीक्वेंसेस के प्रकार हैं हमारे पास, जिसके अंदर अगर एक्स एन एन के बराबर आ जाए, एक्स एन एन के बराबर का मतलब है प्रथम पद एक हो जाए, द्वितीय पद दो हो जाए, तृतीय पद तीन हो जाए, प्राकृत संख्या से प्राकृत संख्या में ही डिफाइंड हो जाए, एक रखें तो एक आ जाए, दो रखें तो दो आ जाए, तीन रखें तो तीन आ जाए, तो उसे हम रियल सीक्वेंस, इसमें सॉरी आइडेंटिटी सीक्वेंस या तत्समक अनुक्रम कहते हैं। तो जब भी तत्समक अनुक्रम की बात आएगी तो इसका मतलब प्रथम पद एक होगा, द्वितीय पद दो होगा। अचर अनुक्रम की बात आएगी तो कोई निश्चित संख्या होगी, सी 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 जो भी है, बी आ जाए, डी आ जाए, ए आ जाए, एक आ जाए, पांच आ जाए, वो पांच पांच ही चलेगा उसमें सभी पदों में। और एक हमारे पास है इसमें समान अनुक्रम।
समान अनुक्रम, रियल इक्वल सीक्वेंस, कोई भी दो सीक्वेंस इक्वल होंगी, सपोज करो एक्स एन और वाई एन है, दो अलग अलग सीक्वेंस है, ये दोनों सीक्वेंस इक्वल होंगे अगर इनके एनथ टर्म इक्वल हो, एनवा पद बराबर हो, समान हो, तो दो सीक्वेंस जो है वो इक्वल सीक्वेंस कहलाती हैं अगर दोनों सीक्वेंस की एनथ टर्म जो होगी वो इक्वल हो। अगर एनथ टर्म इक्वल है तो सीक्वेंस इक्वल है, और अगर एनथ टर्म इक्वल नहीं है तो एन सीक्वेंस भी इक्वल नहीं है। लिख लीजिए। अनुक्रम की परिबद्धता, बाउंडेडनेस ऑफ सीक्वेंस। लेट करते हैं एक सीक्वेंस गिवन है हमें, वो सीक्वेंस बाउंडेड कब होगा उसके बारे में बात कर रहे हैं हम, बाउंडेड सीक्वेंस की बात कर रहे हैं। उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे ऊपरी परिबद्धता, अपर बाउंडेडनेस। इसमें हमारे पास ये है कि अगर सीक्वेंस का प्रत्येक पद किसी एक निश्चित मान से हमेशा छोटा रहता हो, ऑलवेज स्मॉलर रहता हो। फॉर एग्जाम्पल एक्स एन से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं एन टर्म को, ये एक्स एन की वैल्यू ऑलवेज स्मॉलर देन और इक्वल टू हो कैपिटल के से। इसका मतलब एक निश्चित मान आ गया ऊपर की ओर, उससे ऊपर सीक्वेंस का कोई स्टेप नहीं जाएगा, इसलिए इसको हम क्या कहेंगे, अपर बाउंडेड। जैसे कि वन अपॉन एन है, अब वन अपॉन एन है तो हमें पता है कि वन अपॉन एन के अंदर अगर नेचुरल नंबर पुट करेंगे वन आएगा, वन बाई टू आएगा, वन बाई थ्री आएगा, वन बाई फोर आएगा, वन से ग्रेटर तो नहीं जाएगा कभी भी नेचुरल नंबर पुट करने पर। अगर नेचुरल नंबर पुट करने पर कोई भी सीक्वेंस का स्टेप जो है वो वन से ग्रेटर नहीं जा रहा, इसका मतलब उसकी अपर बाउंडेडनेस जो है वो वन आ गई, वन से ग्रेटर आ ही नहीं रहा, वन के इक्वल आ सकता है, वन से ग्रेटर नहीं जा सकता। और लोअर बाउंडेडनेस जीरो, जीरो से स्मॉलर नहीं जा सकता, नेगेटिव में नहीं जा सकता, क्योंकि नेचुरल नंबर पुट करने हैं हमें। तो हम जब डिफाइन कर रहे हैं तो एन एक नेचुरल नंबर ही होगा, हम नेचुरल नंबर के लिए ही डिफाइन कर रहे हैं, प्राकृत संख्या के लिए परिभाषित कर रहे हैं। अगर मैं वन अपॉन एन ले रहा हूं तो वन अपॉन एन में ऊपरी बाउंडेड जो है, अपर बाउंडेडनेस जो है वो वन है, क्योंकि वन से ग्रेटर कोई वैल्यू नहीं आएगी, इसलिए उसको हम ऊपरी परिबद्धता कहेंगे। वन या वन से ग्रेटर एलिमेंट जो भी आएंगे वो ऊपरी परिबद्ध समुच्चय कहलाएगा, और वन को ऊपरी परिबद्धता कहेंगे उस अनुक्रम का।
तो ये ऊपरी परिबद्धता का मतलब क्या होगा कि अगर सीक्वेंस का प्रत्येक अवयव, एक अनुक्रम का प्रत्येक अवयव किसी निश्चित मान से हमेशा छोटा या बराबर रहता है तो उसे हम ऊपरी परिबद्धता कहते हैं। वह अनुक्रम ऊपर की ओर परिबद्ध है, यानी अपर साइड में बाउंडेड है। इसी प्रकार दूसरी परिभाषा आती है हमारे पास, निम्न परिबद्धता, लोअर बाउंडेडनेस। वही सेम पार्ट, लोअर बाउंडेडनेस का मतलब हमारे पास कि अगर एक्सएन की वैल्यू जो है वो ऑलवेज किसी डेफिनेट वैल्यू स्मॉल के लिया मैंने इसमें, स्मॉल के से हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू रहे, यानी एक निश्चित मान से बड़ा रहे। वन अपॉन एन का एक एग्जांपल लिया था मैंने। अगर सीक्वेंस वन अपॉन एन की बात करें तो वन अपॉन एन की वैल्यू ऑलवेज वन से स्मॉलर देन इक्वल टू रहेगी, बट जीरो से ऑलवेज क्या रहेगी, ग्रेटर देन इक्वल टू रहेगी। यानी इसकी ऊपरी परिबद्धता तो वन आ रही है और निम्न परिबद्धता क्या आ रही है, जीरो। ये ऊपर की ओर भी परिबद्ध है और निम्न परिबद्धता भी है इसमें, लोअर बाउंडेडनेस भी है इसमें। तो लोअर बाउंडेड और अपर बाउंडेड, अपर बाउंडेड ऊपर की ओर परिबद्ध है उससे बड़ा मान नहीं जाएगा, लोअर बाउंडेड का मतलब नीचे की ओर परिबद्ध है उससे निम्न मान, उससे न्यूनतम मान प्राप्त नहीं करता हो तो उसे हम परिबद्ध फलन अनुक्रम कहते हैं। तीसरी परिभाषा जो आती है इसकी, परिबद्धता। परिबद्धता यानी बाउंडेडनेस, जो ऊपर और नीचे दोनों ओर हमारे पास बाउंडेड हो, अपर बाउंडेडनेस भी है उसमें और लोअर बाउंडेडनेस भी है उसमें, तो उसे हम परिबद्ध अनुक्रम कहते हैं, बाउंडेड सीक्वेंस कहते हैं। वही हमारे पास सेम पार्ट, जब बाउंडेड होगा तो उसमें सुप्रीमम और इन्फीमम डिफाइंड होगा, उच्चक और निम्नक परिभाषित होगा। उच्चक क्या होता है? ऊपरी परिबद्धों में न्यूनतम मान और निम्नक निम्न परिबद्धों में सबसे अधिकतम मान निम्नक कहलाता है। तो उच्चक और निम्नक वही सेम डेफिनेशंस रहेंगी जो वहां पे की थी, बस यहाँ पे अनुक्रम लगाना है। वहां पे फलन के बारे में बात किया था, यहाँ पे अनुक्रम के बारे में बात करेंगे। अगर वो कहता है कि अनुक्रमों के लिए उच्चक को परिभाषित कीजिए तो इतना ही अंतर आएगा कि ऊपरी परिबद्धों के अंदर अनुक्रम का वह छोटा मान जो कि ऊपरी परिबद्धता में शामिल है अनुक्रम का उच्चक कहलाता है, या ऊपरी परिबद्धों में सबसे छोटा मान अनुक्रम का उच्चक कहलाता है। द अपर बाउंडेड के अंदर लोएस्ट वैल्यू सुप्रीमम कहलाएगी और लोअर बाउंडेडनेस में ग्रेटेस्ट वैल्यू जो होगी दैट इज द इन्फीमम। ठीक है, डेफिनेशंस लिख लीजिए। एकदिष्ट अनुक्रम की बात करते हैं।
दो प्रकार के एकदिष्ट अनुक्रम होंगे। एकदिष्ट यानी मोनोटोनिक सीक्वेंस, तो इसमें सबसे पहले आएगा एकदिष्ट वर्धमान, मोनोटोनिक इंक्रीजिंग सीक्वेंस। एकदिष्ट वर्धमान का मतलब है कि लगातार अनुक्रम के जो मान है वो बढ़ते जा रहे हैं, अर्थात x1 जो है वो x2 से स्मॉलर है, x2 x3 से स्मॉलर है, x3 x4 से स्मॉलर है, यानी प्रत्येक पद उससे आगे वाले पद से छोटा आ रहा है, तो उसे हम एकदिष्ट वर्धमान अनुक्रम कहते हैं। इसमें इक्वल की कंडीशन आती है, लेस देन और इक्वल टू की कंडीशन बन सकती है, तभी इसको एकदिष्ट वर्धमान कहेंगे। और निरंतर वर्धमान आएगा एक टॉपिक। निरंतर वर्धमान का मतलब होगा जिसमें इक्वल नहीं होगा, लगातार बढ़ेगा ही वो, निरंतर वर्धमान है। एकदिष्ट वर्धमान में बढ़ने के साथ साथ बीच में हो सकता है कि कोई दो मान बराबर भी आ जाएं, लेकिन निरंतर वर्धमान जो होगा उसमें लगातार बढ़ता जाएगा, कभी भी स्मॉलर नहीं आएगी, इक्वल की कंडीशन नहीं बनेगी उसमें। तो एकदिष्ट वर्धमान अनुक्रम का मतलब होगा कि एक ऐसा अनुक्रम, एक ऐसी सीक्वेंस जिसके अंदर कोई भी वैल्यू है वो अपने नेक्स्ट वैल्यू से स्मॉलर हो, जो भी उससे बाद वैल्यू आ रही है उससे स्मॉलर हो, तो उसे हम एकदिष्ट वर्धमान अनुक्रम कहते हैं। जबकि दूसरी डेफिनेशन इसमें आती है एकदिष्ट ह्रासमान, मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है ये। हम जब भी इसमें आगे टॉपिक करेंगे उसमें ये टॉपिक का नाम लेंगे मोनोटोनिक डिक्रीजिंग। नेम इस प्रकार से लेंगे। कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट सीक्वेंस के बारे में बात करेंगे। कोई भी सीक्वेंस जो है वो डाइवर्जेंट तभी होगी जब वो मोनोटोनिक होगी। अगर मोनोटोनिक सीक्वेंस आती है तो हम कह देंगे कि ये डाइवर्जेंट है, ठीक है। तो वो बाद की डेफिनेशन है हमारी। एकदिष्ट ह्रासमान, मोनोटोनिक डिक्रीजिंग सीक्वेंस, मतलब सेम, अगर हमारे पास ईच एंड एवरी स्टेप जो है वो अपने प्रीवियस स्टेप से ग्रेटर आ जाए, यानी x one greater than equal to x two greater than equal to x three greater than equal to x four greater than equal to x five dash dash dash, तो इसे हम एकदिष्ट ह्रासमान अनुक्रम कहते हैं। लगातार कम होते जा रहे हैं मान, छोटे होते जा रहे हैं मान, और प्रत्येक स्टेप जो है वो उससे प्रीवियस स्टेप से स्मॉलर आता है। जैसे वन अपॉन एन है, वन अपॉन एन में one, one by two, one by three, one by four, लगातार कम होता जा रहा है, एक ह्रासमान अनुक्रम है वो।
अगर इसका मान हम डिफाइन करें, नॉर्मल कोई भी एक एग्जांपल ले लीजिए, जैसे एन आ जाए, एन स्क्वायर आ जाए, एन स्क्वायर में वन फोर नाइन सिक्सटीन लगातार बढ़ता जा रहा है, एक मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग हमारे इंक्रीजिंग हमारे पास वो सीक्वेंस होगी। यानी सीक्वेंस का ईच स्टेप अगर लगातार इंक्रीज हो रहा है तो उसे मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग, और अगर डिक्रीज हो रहा है तो उसको मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग कहते हैं। और इसी में एक पार्ट आता है स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। स्ट्रिक्टली के अंदर इतनी ही कंडीशन होगी, ये इक्वल साइन नहीं होगा, ठीक है, तो उसे स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग की फॉर्म में हम रिप्रेजेंट करते हैं।